नमस्कार दोस्तों मैं एस वार्द वाज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज परसेंटेज के इस दूसरे वीडियो में पहला वीडियो बहुत ही बहुत दिन रहा और आप लोगों ने इसे भरपूर प्यार दिया उम्मिद करता हूं दूसरा वीडियो भी बहुत बहुत है, ठीक है पर्टु वीडियो के दिन पर्सेंटेज की करीमे और आगे बढ़ते हूए हो लोग, कुछ और समस को देखेंगे, जो लोग हमारे पिछले वीडियो को नहीं देख पाये हैं तो वो जाकर के क्रिवे आप पिछले वीडियो देख लें, क्योंकि अगर देने की जरूरत है कि जब आप पढ़ रहे हो तो समझ विक्सित करने के लिए आप एक कड़ी एक चैन बनाने की जरूरत होगी आपको और वो आपको वीडियो के मांध्यम से ही मिलेगी क्योंकि मैं बता रहा हूँ मेरा एक प्रोच है तो आप मेरे वीडियो को जाकर करें कैसे इसुद कुछ और स्म्स को देखते है कि इसमारा पहला सवाल जो है आजका यह मैं शुण करता हूं लास्ट वीडियो के कंसेप्से ही सुरू करताओं ठीक है ताकि आपको इसमल पिछनफ्र है और मोले नहां है करके चल रहा हुँस और अग्धर माली जी मिला की आए राम्स इंकम इस 40% more than the siam's income अगर राम की आय स्याम की आय से 40 प्रतीसत अधिक है बिखें यहां प्रसन है गरह्त परसेंट रम्स इणकर में देखें यह कैणा रहें राम की आए siya nki आई गैंको पिरन होड़ी कि हम्ट पर्सेंट से आंस इनकम इन इस अई सटेंट में इसलेस देन नाम है ये प्रसनल है कि ऩी सब्सक्ति है अब मनें अबना रखंछ था कि आपको क्या करना है 100 पर्सेंट है एक श्याम है ना तो जो क्ता से कितना कम है स्याम तो सब्सेंक्ताइब करें अब एक रिय western of the यह आपका जो हो गया आंसर है यह पता रहा है आपको जिसको भी मानना है जो complete थिन्हों को आप 100% मानेंगे विचेश आपको विडियो में देखना है विचेश आपको इस टेक्निक को समझना है तो आप पिछले वीडियो जरूर देखें मेरी आपसे बार बार गुजारिस है और तभी आप यह समझ बना पाईए यह पहला सवाल तहां इसका मेंने स्रीक नेस कर दिया है यह हमारा पहला अगर आप पढ़ रहे हैं किसी भी राइटर का तुसमें आपको इस तरह का प्रस्ट जरूर मिलेगा और ऐसे प्रस्टों को सॉल्व करने के लिए आपको बहुत प्रस्टों कभी क्या उतक्राइट नहीं कर पाते हैं तो फिर आपको बहुत परिशान ही का शामना करना पड़ता है और छोटे प्रस्ट में भी आप चूप कर जाते हो अपसे कोश्चन नहीं मनता है तो मैं बदा चालिस प्रतिसत द्यान से देखिए मैं इसे मिटा भी दे रहा हूं साथी साथ ताकि काम भी आसान होता है एक चालिस प्रतिसत 40 परसेंट ओफ ए इस इक्वल तो 60 परसेंट ओफ ए इस तरह से लिखा हुआ है इस इक्वल टू तो 60 परसेंट ओफ बी दम ध्यान से देखिए एक चालिस प्रतिसत बी के 40 प्रतिसत के बीके साथ प्रतिसत के बराबर है ठीक है उसके बाद कह रहा है उसके बाद कर देन 50 परसेंट ओफ ए इस इक्वल टू तो का सब्सक्राइब तो है परिख यहान प्रतिसत अपने एक्सराव तो में अपको कहरा रहा हूं कि आपको कुछ गरी की जरौरत नहीं मैं जो बतारहा हूं इंदम ध्यान से सुनिए और अब यह से लेंगे क्या कह रहा है इसका स्वीशन में यहां तरा हूं फिक है 40% आप कुछ मत किजिए एंग जो प्रस्ण है आप लिख़िए 40% लिख दिया मैंने 60% अभी लिख दिया यह दोनों आपस में बराबर है बराबर है अब एक सामने में को रखना है व के सामने में डीको ऐं ठीक है रेशियो को मैंने इसे त्रिक में बदल दिया है तो आपकोрах धना हो लेकिन B A Friend, नहीं है, B B का ही Friend होगा। लेकिन जब इसे माल करने की जरुरत होगी लडाई की जरुरत होगी तो कभी अपने A A से से नहें लड़ेगा है न है यह इससे और यह इससे इस तरह से आप इसे क्रॉस करेंगे ठीक है क्रॉस करने के बाद जो डंपा परसेंट का वेल्यू आएगा वह आएगा वी बराबर 60 यहां देखे 60 है यहां 50 है इन्टू 50 अपॉन 40 आप इसे सौल कर लिजिए दो दूनी चार्ट दो ती अच्छे दो क्रॉस करना है तो 60 इंटू 50 by 40 आप देखेंगे कि B का मेरा वैल्यू आगया वाट परसेंट भी तो यह भी देशियो के तरह ही है रेशियो पे ही यह ट्रिक निकला हुआ है तो आप इसे समझे तो डबा परसेंट भी यालिकि बी का कितना परसेंट बी का 75 परसेंट जो इसार निकलेगा ठीक है अगला प्रसेंट है इसी तरह का प्रसेंट मैं दे रहा हूं ठीक है नेक्ट्स कुश्चन में दे बतारा हूं कि अगला प्रस्ट जो है वह आप देखेंगे कुशन नमबर तीन सेम इसी तरह का प्रस्टन है अगर माल देजिए कि 30% और बराबर 75% B 30% of A बराबर 75% of B ठीक है ना is equal to is equal to 75% of B then 40% of B बराबर then 40% of B बराबर B is equal to dash percent of A प्रस्में ना जो आप तब तक मैं आप लोगों समय भी दे रहा हूं ताकि आप वीडियो के नीचे कमेंट करके भी बता पाएं कि कितना इसका आंसर होगा ठीक है ना तो आप देखिए जाए 30% of A 75% of B के बराबर है सेम वे में आपको क्या करना है 30% of A आप रखिए 30% A का रख दिए फिर B के जंग में कितना 75% B का रख दिए 40% फिर अब देखिए 40% B है तो B के सामने में B A के सामने में मैंने कहा है ना और इधर हो जाएगा डबा परसेंट ओफ डबा में इसे कह रहा हूं ठीक है ना तो यह मतलब एक्स परसेंट करेंगे क्रोस करेंगे क्रोस करने के बाद क्या होगा 40 x 75 तो क्या हो जाएगा 40 x 30 x 75 यह हो जाएगा डबा परसेंट ओफ ए है ना तो अब बताइए इसको सॉल्ट कर लिजिए पांच से पांच्छा के तीस है ना शेपंचे तीस हो गया और फंदर फचे पच्टर फिर फांच से करिए फिर तीन तीन दुरी छे पीन पच्छे पंगा पांच अठे चालीस यह जागा सिस्टी परसेंट अगया यादि कि इस बॉक्स में कितना परसेंट आएगा इस तरह से आप कोश्चन को बनाएंगे कोई दिकत नहीं गोथा एक सवाल और मैं ले रहा हूं ठीक है जहां पर कि आपको डेटा थोड़ा संतर रहेगा अगर परसेंटेज नहीं दिया हुआ रहेगा तब आट क्या करेंगे उस प्रश्ण को मैं यहां पर ले रहा हूं ठी है आप ऐसे ही प्रश्ण बरीए मैं एक दो कुश्ण इसलिए बना दे रहा हूं ताकि आप इस प्रश्टन को पकर पाएं कि कैसे हो रहा नहीं तो मैं नहीं भी बनाता है आप फिर सोच नहीं पाते कि कैसे हो रहा है अगर ऐसा फ्रस्ट रहे कि माल देते हैं कि 20% बराबर 50% अगर कुश्चन रहे कि 20% बराबर 50% 20% बराकն लुट को एक फूट बराबर مय प्रस्ट नियुक्त कि अगर बनाता है विकर्टी परतार को प्रस्ट गेसमिन फिर पर्श्ट एक्स पर्सेंट तो एक्स का वेलू क्या है, भी ब्राबर दिया हुआ है ना, एक्स परसेंट तो जहाल सोचो, मैंने कहा था ना, कि जब आप खुद को पूरा कहीं भी समिल कर लेते हो, तो आप अपने आपको 100% तो हमाँ चला जाता है, आपने खुद का 100% उजे दिया है, त तो यहां B पूरा दे दिया है A को, B पूरा दे दिया है A को, यह प्रस्ट में नहीं है, सिर्फ बोल रहा कि B बराबर X% of A, तो आप इसे क्या करेंगे, 100% रिख लिजिए, 100% कोई दिखत नहीं है, एक स्केंट मैं, तो आप देखें, 100% मैंने रख दिया B करेंगे, यह मैंने सकते हैं, क्योंकि B पूरा आपने आपको दे रहा है A को, तो 100% रिख फिर से सेम तरीका, क्या करेंगे, बताइए, 100 into 25, 50, 50, 900, यह हो जाएगा 40%, क्लियर है ना, इसका, तो यह X का वैल्यू कितना लिकल जाएगा, 40% अंसर, ठीक है, उमीद कर रहा हूं कि आप समझ पा रहे लोगों को share करेंगे, क्योंकि मैं एक pattern पे चल रहा हूं, और एक भी प्रस्न को, एक भी type को प्रियास करूँगा, कि मैं ना छोड़ू, और यह exam point भी से आपका बहुत ज़री होगा, एक तम free access से कोई दिक्कत नहीं, आप इसे पढ़िए, और मजा लेजे lecture का, ठीक है, तो ठीक किस तरह सी जिसका answer होगा, ठीक है, आपको यह समझना, X percent of A, प्रच्न है, X percent of A बराबर Y percent of B, ठीक, X percent of A बराबर Y percent of B, then Z percent of A बराबर DICE percent of B, यह आपको इस box में यहापर DICE के जनम क्या होगा, इसे आपको solve करना, इसे आपको solve करना है, प्रच्न लिख लिए आपने, लुए ने आप सोट रहा है आप इसे सब्सक्राइब ऑन स्टार रहा है तरीक आप यहीं लगांगे प्रियास करेंगे कि इसी तरीके से आपको बनाना है ताकि आपको हमां समझ में को सब्सक्राइं कि क्या है कि अगला प्रस्न है मैंने बात क trio क ONE को को अगला प्रस्न यह यह क्यूसा सबC कि इसे मार्कर मैंने पास मेरे पास मैंने किसी और को दिया फिर हैंट टू है यह सक्सेशिव है या इंकम है या सेलिंग है अगर यह दू प्राइस हो उसके बाद दोनों का अगर कोई भी दुकानदार मतलब यह सभी का यूज कर देता है तो घाए दो ने ना तो लेकिन इन दोलों का क्या यह तो तो यह से प्राइस कोई भी आइटम है कोई भी आइटिकल है डिक्रीजड वाइट्टी परसेंट अगर इसको बीस प्रतिसत से कम कर दिया जाए ठीक है तो गो राय है कि दें तो शेलिग आइटम इंक्रीजड पर्ति पर्ति पर्सेंट अब दिक्षिड प्रस्न है यह इंक्रीजड बाइटम थिए पर्ति पर्ति पर्सेंट थेक है और एक रहे है वाट इस फैक्रीजड प्रस्न अब आप इस तरह का प्रश्न होता है तो आप क्या करते हैं ऐसे प्रस्न को कैसे सब्सक्राइब करते हैं इसे अब देखिए मैंने कहा अब देखिए सेलिंग सक्सेशिक कैसे हुआ कि कोई भी आयने उसका दाम 20% कम हो गया उसका सेलिंग बढ़ गया कितना पर सेंट तो तो इंकम पर आएगा तो क्या होगा इसे कोश्चन को भी बनानी की जरुबत नहीं आपको मैं बतारों सक्सेसिव का जब भी बात हो तो आप कुछ मत कि जिए आपको एक मैं ट्रिक दे रहा हूं कि यह ट्रिक है कि आप a plus b plus ab by 100 करेंगे ठीक है अब plus का मतलब होता है बढ़ना है तो मैंने से यह common सा aspect है common सा बात है जो आप सभी लोगों को पहले से पता है यह आम सा समझ है जो आपको पता है तो यह दोनों का sign देखें a हो गया माल लिए कि अगर हम a माल लेते हैं किसको a माल लेते हैं क्या कि price जो decrease हुआ है उसको a माल लिए quality है और जो selling बढ़िए उस करेगा ताप इसके सवर्यम में जाएंगे यह वाला परूल्हा लगा देंगे अगर माल लेतिया कि a मेरा इसीट कर रहा है तो प्लस में और दोनों ही माईनस में हो जाए तो यहां प्लस हो जाए हर दोस हो जाए क्योंकि---- स्क्राइट अगरा जय और यह वारवकों समय के सबढ़ सब्सक्राइब और यह क्या हो गया माइनस एप्लस में तो एइंक्रीज करेगा ठीक है और बी क्या करेगा डिक्रीज करेगा ठीक है तो यह हमारा प्रस्ण का जो है आधार है इसी पर आप आराम से बहुत असानी से एक दम नुम हावू के तर आप इस कोश्चन को बरा सकते हैं कुछ भी आप आप को सोचने की दुर्वत नहीं है अभी आप देखें इसी प्रस्ण को इप्टेश ऑफ एटेम इस डिक्रीज वाइट तो 20 परसेंट प्राइस डिक्रीज कर रहा है तो यह हो गया मालेजिए क्या वीस परसेंट यह डिक्रीज है तो माइनस में लेंगे ठीक है भी हो गया सब्सक्राइब में अब और चयोंट को सब्सक्राइब और निकरीज करेंगे सक से सी प्रसेंट करेंगे लेकिन यहां के मैं बता रहा हूं कि इस फर्मॉला पे आप चलिएगा तो कोई आराम से कोई लिकत नहीं होगा अब देखें जैसे सक्सेसिब डिसकाउंट होता है और भी बहुत साथ चीज है उसे मैं देरे देरे डिसकस कर दूंगा पहले आप यहां देखें कि यहां जो मैं पहले कि इंकम पर आप कर रहा हूं मतलब इंकम तो किया होगा मैंन से माइन से कौन सा फॉर्मॉला लगेगा यह निगेट्टिव और भी है पोजीव पॉज्य और मायनस किया होगा वी सिंटू 40 ब॑टा 100 ठीका यह इसको इसको उसको कि आपको crisis है क्लम सब्सक्राइब करें नाय Hastam लट kommen को कैसे एंक्रीज करना है लिखते भी चलिए एक पैटर्ण बनाते चलिए मैं तो कहता हूं कि कॉपी कलम लेकर कि अगर आप बैठेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा क्योंकि यह फाइदे मंद होने वाला है यह सरीज अगर आप इसे धंग से कर लेतों तो जिस भी चैप्टर को मैं मुबादा करता हूं कि लुकलाम है यहाँ मैं ना उसका इसा इसने के मैंने दो चार पांच कोशन बता दिया आप भी मजह रहां में सकते लिए आपका काम नहीं चलेगा आपका काम चलेगा तब जब आप पूरा का पूरा तौल कि आप कि सी वी टापिक को अच्छे तरीके से समझ पार है और बना पार है ठीक है चलिए तो अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है इसी तरह का प्रश्न अगर मालेजिए कि कभी-कभी रेक्टेंगल में इस तरह का प्रश्न देता है जी से का मताईए कि रेक्टेंगल में लेंथ और ब्रेट है तो लेंथ और ब्रेट लंबाई और च अगर लेंथ जो है रेक्टेंगल का इसे सुन करके समझ लेंगे कि लेंथ आप रेक्टेंगल जो है इन्क्रीस किया है 20% है ना और एंड ब्रेट अब ब्रेट वाइँ थर्टी परसेंट ठीक है 30% रिस्पेक्टिवली रिस्पेक्टिवली इसन नहीं भी लिखेंगा चलिक्ता है फाइंद अपर्शेंटेज जी इंए अध्स एरिया फाइंद आ और सेंटेज जिए इन इस एरिया तो बताई इस एरिया में अब यह बताओ दोनों बढ़ रहा है लेंथ भी बढ़ रहा है और ब्रेट और मधर नवाढ़ कोई दिक्कत नहीं है अब बताएज कि लेंथ भी बढ़ रहा है और नो तो दोनों को लेंट और बेट का ही तो मतलब जो है एफेक्ट होगा एक लिए पहना दोनों बढ़ रहा है तो यह वाला फॉर्पॉला यह वाला फॉर्मॉला इस बताइए क्या होगा परसेंटेश इफेक्ट जो होगा एक गटेगा देख लेते हैं इसे भी अन्रस्टोल है कि सब्सक्राइब तो इसी तरह से आप ऐसे कोशन को बना इसमें एक ट्विस्ट भी है जो कि मैं बता देता मूं ताकि आपको जिक्कत नहीं हो अगर यह किस तरह का प्रस्ट है कोई भी टू-डैमेशल फिगर के बातुक हो रहा है ठीक है रेक्टेंगल हो तो आप टू-डैम एक कुश्यद है कि इफ द रेडियस इफ द रेडियस आफ अ सर्कल इस इंक्रीजड वाई थर्टी परसेंट अब यह बता रहा हो अगर सर्कल का देटितितित प्रतिस अद बढ़ जाए फाइंड द आ इस चेट परसेंट चान इट Dom a cruel अब बताओं अब यहां और बदोनों नहीं है मिल्द आ का लिए बतब दो क्राइब तब नहीं है कि इस फॉर्मूला को लख रहा हूं यह मैं बिटार दे रहा हूं, ठीक है? अब यही फॉर्मुला कैसे हो जाएगा? आप देखिए, दोनों बदल रहा है ना, दोनों में से क्या हो नचीए, दोनों नहीं है, तो आप क्या कि यह A है, तो यहां पहले से B को भी A से रिप्लेस कर देजिए, तो दोनों जग़े A हो हो जाएगा, by 100 हो जाएगा, ठीक है ना, अब यहां में देखिए, यह एक साथ रखेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों तो A ही है, और बीच में प्लस या माइनस करेंगा, अगर इंक्रीज होगा, तो प्लस, इंक्रीज होगा, जैसे यहां पर रेडियस क्या हो रहा है, इंक्र तो नीचे क्या लीपे, माइनस, यानिकि यह जो फर्मूला होगा, अभी, यहां पर क्या हो जाएला, 30 प्लस 30 और इंक्रीज हो रहा तो बीच में, प्लस 30 यांन की तीस इंटू थीस यह हो गया, यानिकि तीस प्लस 30 और प्लस 9 तो 69 पर सेंट उसका एरिया क्या हो गया, प्रस्टिस माइनस नाइन तो यह हो जाता साथ माइनस नाइन यारी 51 परसेंट का एडिए डिग्रीज बुलाता है तो ऐसे प्रस्टों को आप ऐसे ही करेंगे और इस तरह का प्रस्ट जब भी होगा तो आप आराम से इसे सॉल कर सकते हैं बाद में जब आप देरे-देर क्ला यह ही मैं मेंसातों तो मैं भी आपको दॉरणने के लिए रे डिंगै अंगला जो प्रस्ट है अगला प्रस्ट मैं बता रहाएं तो इसको ये अगला प्रश्न का मैं वह देख रहा हूं ठीक है लास्स में मैंने आपको एक बताया था है जब पहले वाले को निकालना होता है एक प्रश्न मैं दे रहा हूं कोईशन यह बहुत तगड़ा कोईशन आप इसे एक्स लेके बराऊंगे तो मैं गावे के साथ के सकता हूं कि एक पेज म सब्सक्राइब नहीं बनेगा तीक है लेकिन अगर आप आप मेरे टेकनिक से चलोगे ती तुरंद बनेगा यह ज्यादा ज्यादा पास सकंड देखिया अगर यह कोईशन है कि राक्रामन सेब्स ठीक है 20% of his income of his income बहुत सांदार कोईशन है 20% of his income आगे आने वाला है and after two years his income increases by 20% and after two years अब यहां पर दीखें बोल रहा है क्या तरहां मतलब जो है कि 20% रामन आपने इंकम का सेब करता है और दो साल बाद क्या होता है उसका इंकम 20% बढ़ जाता है and after two years his income increases by 20% increases by 20% थी कि 20% बचा भी रहा है और दो साल बाद उसका इंकम 20% बढ़ रहा है बड़ता सेविंग इफ लिंग जाता है and if after ठीक है but still saving is same saving remains the same saving यानि बचत अभी भी उतना ही है ठीक है बचत अभी भी क्या है उतना ही है तो बताइए कह रहा है कि उसका expenditure कि तरह बढ़ा how much percent his expenditure increases how much percent how much percent his expenditure increases expenditure increases अब बताइए बोले रमन अपनी आएका रमन अपनी आएका 20% बचाता है यदि दो साल बाद उसकी आए 20% बढ़ जाती हो फिर भी बचत उतना ही है जितना की पहले था तो बताइए कि उसका expenditure कितना बढ़ बढ़ गया है यह प्रस्ण है अब मैं इसे एक उधारन के साथ आपको समझा रहा हूं ठीक है उधारन यह है कि अगर आप सोच लो कि आपको ऐसे समझा रहा हूं कि आप अपने घर से सो रुपया लिया सो रुपया को मैं आपका इंकम माल देता हूं सो रुपया आपने घर से लिया और बाहर जो है सबजी लाने के लिए आपकी मम्मी ने सो रुपय दे करके आपको कहा कि बहई आप जाओ सो रपे लेकर के और सब्सक्राद और कुछ पैसे की सब्जी ख्रीदी और कुछ बचा लिया तो जो आपने खईदा जिस पैसे को आपने खरच एकसपंडीचर पाइस इसका मतलत कि तो 1020 रुपय हो दी गाता है आप सोबीस रुपए ने करके आप आप सब दे लाने जा रहे हो तो 120 रूपया क्या हो गया आपकी इंकम हो गई और 120 रूपय में 20 ये 20 नहीं है 20% है सौक का 20% 20 हो रहा है तो अभी 120 का 20% क्या गो 24 24 आप बचा रहे हैं क्योंकि पाहले जैसा ही सेविंग है क्या रहा है कि अभी भी बचत पहले के समानी तो इसका पताव अगर आपने 24 खर्च किया तो 96 क्योंकि 24 और 96 को जोड़ो करके 120 साना चीए क्योंकि जितना आपने बचाया तो रिमेंग पैसा क्या हुआ खर्ची तो हुआ आप क्यारा कि इतना बढ़ा तो आप बताईए असी में कितना बढ़ा सोला पढ़ा असी रूपया पहले आप खर्च कर रहे थे इंकम बढ़ गया तो आपका खर्च भी बढ़ गया जो कि होता ही है जिसमें निकलना होता है इसको नीचे यह जा भात हो रहा है लाओ नीमडस कर रहूं मैं ऊपर यह वाला में यहां तो यह जिसका प्रचीर में तो सोला तो असी में सोला बढ़ाया तो नीचे रखा मैंने और सोला उपर रखा ठीक है तो सोला पंचे असी यह होगे यारी कि 20 प्रतीसरत जो है आपका expenditure बढ़ गया है 20 परशेंट वहाना असान बहुत असान था अगर आप इसे सौल करने का प्रयास करोगे आपको बहुत टाइम लगने वाला है और एक पेशन जाएगा फाइदा आपके लिए मैं हम आप इसे बनाई है कोई दिकत नहीं सौल किजिए और मजय लीजिए अरिथमाटिक का ठीक है एक और प्रस्न में इसी प्रकार का लेता हूं ठीक है इसमें जो प्रस्न है अगला प्र करनाम को बदल करके लिखने से बच जाओंगा है ना क्योंकि अभी वह इसमार्ट वोड तो है नहीं कि इसमें परिशा नहीं होता है तो आप जानते हो कि लिखना मिटाना पड़ता है तो इतना तो आप कर्ष्ट कर लोगे चलिए मैं आप इसे मिटा रहा हूं चलिए रमन क अब 75 परसेंट आफ इस इंकम ठीक खर्च कर रहा है अब यह देखें उल्टा चल रहा है कि पच्पतर परसेंट इसने खर्च किया इस इंकम इंकेस्ट अब 20 परसेंट और कि एंड इंव है इस इंपन केंव इंकरिजी का ट्वींटी परसेंट थीक है माल थे कि इनकम इसका दो साल नहीं दिया हूआ है कि इसमें दो साव दूसर ओने विंकम इसका बीस पर तीस अल बढ़ रहा है ऐ इंकम इंकर भींटरा विश्च पर्सेंट एप्सट्टरा यहां पर थोड़ा सा चेंज रही पर्षेंट ढूर कर देता हैं चलिए एंड आप्सेंटिटर इंक्रीज इस एक्सपर्डीचर इंक्रीज इस बाइक विश्य देख लो ठीक है क्या कह रहा है एक्षिट्टीछ इंपाई यह वाई एक्षिट न्स इस प्रदिसद बढ़ गया गाउ मच पर नपर सेंट दस लिए प्र्देशन दस देने इस वाइए प्रदिस पर देस्ट कर रहा है और दो साम इसे में तक दीर में टाट दूसल के आओ यह वीच पर दिशन बढ़ गया लेकिन आपने माल लिया कि सव रुपया कोई दिक्कत नहीं आप बताइये कि 25 रुपया खर्च कर रहा है तो 50 रुपया बचा रहा है अब इंकम क्या होगे 120 अब सेविंग जो है कितना है वो नहीं बात कर रहा है बोलाई कि expenditure इसका जो है expenditure इसका जो है वो 10 परशेंट बढ़ गया तो अब बताएए कि आप 75 परतिसत जो है सब्सक्राइब तो अब जो नया खर्च यह हो गया नया खर्च क्या हो गया यह हो गया कि 82 रुपया पांच पैसा खर्च करता है अब जो बचा तो वो क्या होगा जाहिर सा बात है कि जो बचा वो जाएगा आपका सेविंग तो 37.5 बच रहा है बच रहा है आप इसको जोड़ा करके देख लिए 120 आ रहा है नहीं मुझे रखता है कि आ जाना चीए है ना 120 आ पता है यह कितना परशेंट हो जाएगा तो यह आप देख लिए यह पॉइंट बढ़ा दिजिए यह दो यह पचास परशेंट उसका सेविंग ऐसे भी देख लिए 15 में सारे 12 रुपया पढ़ा है तो पचीज का आधा गया होता है सारे 12 ही होता है ना 12.5 रुपीज ही होता है ना तो इसका मतलत किया कि पचास परशेंट उसके भी बढ़ गया है तो इस परशेंट को भी आपने महुत आराम से सॉल्व कर लिया मैं उमीद कर हो कि आपको समझ में आ रहा होगा अगर मैं कुछ ज्यादा स्पीड बोल रहा हूं तो आप उसे बार बार वापस आप से बोले या रालधनी एक्सप्रेस के इस आप से बोले आपके समझ से मुझे मतलब है ठीक है ना तो यह हो गया आपका आप क्या बंदे भरत एक्सप्रेस फूट गया था तो पचीज और साधीस परफाण पाश है ना तो यह बताए कि सारे बाद रुप्या बढ़ा तो पचीज में साधे बारा कितना होता है चुप्टी परचंट तो फिप्टी परचंट उसका क्या बढ़ गया सेविंग बढ अगली बार से आप एक्स लेकर के नहीं बनाएंगे यह मैं चाहता हूं और आप इसको फॉलो करेंगे चलिए अब अगला जो प्रस्न है अगला प्रस्न है अगला प्रस्न मैं एक और प्रस्न ले रहा हूं कि अगर माल लेते किसी परिक्ष्छा में इपकर कैंडिडेट गैंडिडेट रिक्वायस 45% मार्क्स तो पास एन एक्षामिनिशन एक्षामिनिशन अगल किसी भी एक्षामिनिशन में पास करना ही के लिए 45% मार्क्स चाहिए लेकिंग बट वी स्कोर्स या फेच लिए तेता है अच्छा लगेगा 206 मार्क्स एंड फेल्ड बाइंड फेल्ड बाइंड फेल्ड बाइं 19 मार्क्स उनीस नमबर से फेल लागा है और उनीस नमबर इसे फेल हो जाबता है बोला कि बताइए तो वाट इस तो टोल मार्क्स वह बताइए जो बच्चा लास्ट वीडियो देखा होगा वह इसे बहुत असानी से सॉल्ब कर लेगा करना क्या है यह अगला टाइप है नेक्स टाइप आप इसे काउंट कर लो स्टुडेट वाले क्या है कि यह के रहा है कि यह को 45 पर्सेंट माक्स चाहिए अना आप लोने के लिए लेकिन यह बताओ कि 206 नंबर लाके फेल हो रहा है यह देख्यों कि 206 में उनीशंख से पेल हो रहा है तो जय से यह आपने इसे उनीशंख दे दिया यह पास हो गया और मास हो गया तो यह 25 परशेंट के बराबर आगिए और किसी भी एक्जाम का मास्ट किता होगा ? 100% मास्त तो यह हो गया 100% तो 100% का वेल्यु निकालना है तो यह हो गया है और उसके माद सो एक्वेट कर दिए और एक हम मतलब फूल माक्स के लिए क्या करना है हुआ है बहुत आसान है कोई दिकत नहीं आप बना सकते हो है ना चलिए एक कुछिन इसी परकार का और देखते हैं ठीक है इसको मिटा देना हुगा है अगर दो विद्यार्थी रहे यह तो एक विद्यार्थी था अगर दो विद्यार्थी रहे तब क्या हो तो प्रस नहीं प्रस नहीं हमारा कि एक स्टुडेंट है इस्टुडेंट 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 20% marks in an exam in an exam ठीक and failed by 26 marks failed by 26 marks 20% marks ला रहा है और 26 marks से फेल हो रहा है ठीक है आप कहा रहा है कि another student एक और student another student अब एक और student का यहां पेंडरी मैं करा रहा हूं another student is scored 40% marks ठीक है यह secured 45% marks और ही 45% marks and fetch fetch मतलब लाना है ना and fetch कितना marks अधिक लाना है 24 marks more than the passing marks या पे देखलो 24 marks more than the passing marks ठीक है 24 marks more than the passing marks तो बोल रहा है कि another student जो है secured कर रहा है पैटारीस पर्शेंट मक्स लेकिए उसको passing marks से 24 नमबर अधिक खा दिया है ना फिर कह रहा है कि what was the pass mark of the exam pass mark find the pass mark चलिए find pass marks अब उतना लिखने का मेरा विमन्नी करता है यह जितना आप आप सेर करेंगे उतना जल्दी यह बोड़ बदल जाएगा आप इसे सेर करते लिए ठीक है अब यह देखें passing marks and find pass marks अब यह pass marks जो है निकालना है तो pass marks निकालने का अगला passing marks क्या नहीं ना दोनों के लिए से marks क्योंकि दोनों और Phase century bucks apart 45 marks ला रहा है कि अतर्यरा और 24 अंबर अहर। इसको मैनस करतो अब यह दोने पास अई देखिए नहीं कि 45 परसेंट वाले को इ算 ईदर से लाइए तो क्या हो जाएगा या इन्हकलाइए तो फैटालीस में से बीज रिया तो यह जाएगा 25 पर्सेंट पराबर क्या होगा इसको इसको इस बराबर 50 झाल लिवासं माउइल अभी सब्सक्राइब निखर नेंने इसको चाहिस गुना कर दिए कि 200 माउच का होकर गया ना डौन हस्ता ऋपाश्बिस लाइग हैन। यह फॉसं दोच Cherry एक ट्जानने परशिंतने किसे ने काल ईहां सब्सक्राइब तो दो सो का 20% कितना हो जाएगा चालेस और इसे पर शबीज और दीजिए क्योंकि शबीज जोड़िएगा तभी ना पास करेगा तो 66 मार्क्स था इसका पास मार्क्स या आप क्या करेंगे तो यह हमारा था आज का क्लास ठीक है और मैंने इसमें लगबग लगबग तीन चार टाइप पर कुशन बताया और उमीद करता हूं कि यह आपके लिए बहुत फाइदे मंद हो रहा है इस रिच ठीक है तब तक के लिए बच्चो गुडबाई तिल देन बाई-बाई-बाई- बाईदे मार्यों